कोविट से बचने के लिए लोगों से बार-बार मास्क के इस्तिमाल करने की अपील की जा रही है इस हवाले से दिल्ली के लोगों और डॉक्टरों से हमारी नुमाइंदा रचनानी बाचीब की COVID-19 का ग्राफ एक बार फिर से बढ़ता जा रहा है और यह सभी के लिए चिंता का विश्य है आज हम बात करेंगे गंगराम की डॉक्टर पूजा खोस्ला से COVID-19 एक बार फिर से बढ़ रहा है क्या कारण है मैं की दुबारा से जो कम हुआ था वापस बढ़ रहा है ग्राफ सबसे पहले हमारा COVID-19 का जो पिछला वेवा है था उसके बाद cases काफी कम हो गए थे और cases कम होने से लोगों में आजीब सा confidence आ गया कि COVID-19 खतम हो गया है सबने अपनी सुरक्षा कर दी बंद अपना मिलना अपना नॉर्मल लाइफ में आना अपना पाटी अटेंड करना जितने सोशल फंक्शन से वह अटेंड करने सबने अपने गाज जिसे मास कहते हैं अपना protection इसको शोड़ दिया था सब आपस में मिलते रहे वाइरस बदलाव कर रहा था दूसरी कंट्री से हमें चेताव नहीं आ रही थी पर हम अपना के इंडिया जीत चुका है यह शायद COVID-19 यह इस ब्रहम में जीते गए इस ब्रहम में जीते जीते हमने अपना जो मास्क हमारी सुरक्षा है इसको casual अप्रोच में ले लिया तो आप वही strains जो आ गए है उनकी infectivity इतनी हाई है more than 90% है एक से chance है कि 9 लोगों को हो ही जाएगा सो इस चीज से बचने के लिए हमें अपने आपको कम से कम mask अप करना है मास्क के द्वारा बचाना है क्योंकि अभी जिस तरह से महौल चल रहा है यह आग की तरह तेजी से बढ़ रही है मास्क को एक तो ठीक तरह से इस्तमाल करना है मास्क की लाइफ है मास्क का एंगलेस यूज नहीं होना चाहिए मास्क से अपना जो एरिया फेस का कवर करना उसके बारे में हमें पूरा क्लेर होना चाहिए और हमने इस बार यह देखा कि एक मास्क की जगा लोग दो-डो मास्क लगा रहे हैं, तो अगर टोल जो मास्क लगाते हैं उन से किस तरी किसे प्रोटेक्शन हो पाता है, क्या कॉटन का मास्क हमारे लिए उतना यूस्फुल है, या फिर हमें surgical mask का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर हमें 95 ही mask इस्तेमाल करना चाहिए यह भी लोगों को ये श आईधमने का चीज़े से यह एक क्लोस सरकेट में ठीक है तो अगर आप यह खुला है यह पिंच नहीं है प्रॉपरली यहां से लीक कर रहा है आपको बाहर की स्मेल आ रही है तो हमारे ब्रीच है मास्क में तो जो हमने लगाया उसमें हमें पूरी सुरक्षा नहीं मिलेगी हम अपने आपको वल्नरे कि यह आपके स्किन के साथ अच्छे से एप्रॉक्सिमेट कर जाए यह नाक से यह आपकी चिन को कवर करें नीचे से कवर करें ताकि और जो टाई है वो पीछे हाथ साफ करें मास्क को बार बार उंगली नहीं लगानी मास्क को गंदा नहीं करना एक बार मास्क लग गया तो बार वार हमने हाथ नहीं गालना, मास को कही लोग नीचे कर देते हैं, that's a wrong way, आप कभी नाक के नीचे करते हो, कभी चिन के नीचे करते हो, और फिर उसे हाथ से उपर कर देते हो, तो हम खुद ही अपने आपको कंटामिनेट कर रहे हैं, मास को कंटामिनेट कर रहे हैं, तो कि पर्पस डिवीट हो जाता है, इस मास की लाइफ एंगलेस नहीं है, इसका भी लिमिटेड टाइम का फिल्टर है, शौटेज के दौरान में, इसे हम यूज करने के बाद, तीन-चार दिन लिफाफे के अंदर रखके, डर्क एरिया में इसका स्टेरिलाइजेशन करते होते थे, डिफरेंट टिकनिक से इसका उपयोग का टाइम बढ़ाते थे, पर फिल्टर का काम जैसे जैसे टाइम बढ़ता है, खत्म हो जाता है, वैसे तो इसको एक दिन का उपयोग में हमें छोड़ देना चाहिए। तो आपको लगता है कि दो मास्क लगाने से हम कोविट से ज्यादा जल्दी तेजी से बढ़ सकते हैं। जी बिल्कुल बढ़ सकते हैं। अपनी सेफ्टी करना चाहिए, अपनी सेफ्टी हाथ पर दो के रखना चाहिए, माक्स लगा के रखना चाहिए, अपनी सेफ्टी जो है वो करना चाहिए। इस तरह से महामारी फैल रही है, अपनी सेफटी हमें खुद रखनी है, यह इनकी दवाई आगी है और हम डेलाई बरते हैं, लोग लाप्रबा ना हो, साबधानी बरते हैं, देश से करोना जब तक खतम ना हो, हमें डवल मास्क लगाना चाहिए, अपनी सेफ मास्क बहुत और सबी बाईयों को मास्क लगाना चाहिए, अब बढ़ाना चाहिए, अब लाप्र। झाल झाल झाल